नमस्कार दोस्तों, gsrecipe के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम पाल वंश के बारे में तथा सेन वंश के बारे में डिस्कस करेंगे। इससे रिलेटेड जितने भी प्रश्न आए हुए हैं प्रीवियस ईयर में, उन सबका जो है इस वीडियो में डिस्कशन कर लिया जाएगा। तो पहले प्रश्न से शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन बोल रहा है कि पाल वंश का संस्थापक कौन था? तो इसका जो सही जवाब है वह है ऑप्शन नंबर सी, पाल वंश का संस्थापक जो था, जो था उसका नाम गोपाल है। इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि पाल वंश की जो स्थापना है वह बौद्ध धर्म के अनुयायी थे, जिनका नाम था गोपाल, जिन्होंने 750 से लेके 770 ईस्वी तक इन्होंने शासन किया था। इन्होंने इसकी स्थापना करी थी। और गोपाल के पश्चात जो है उसका पुत्र था, उसके पुत्र का नाम धर्मपाल था। धर्मपाल ने लगभग 770 से लेके 810 मतलब 40 साल तक इसने शासन किया और यह उनके बाद राजा हुआ था। उसने बंगाल को उत्तरी भारत के प्रमुख राज्यों की श्रेणी में स्थापित कर दिया। और जो धर्मपाल था ना, धर्मपाल ने एक इम्पॉर्टेंट विश्वविद्यालय की स्थापना करी थी और ये बहुत पूछा जाता है, तो आप नोट कर लीजिएगा। धर्मपाल ने विक्रमशिला विश्वविद्यालय का संस्थापक था। या कौन? विक्रमशिला, विक्रमशिला विश्वविद्यालय का यह संस्थापक था। कौन? धर्मपाल। और बंगाल में कैवर्त विद्रोह पाल वंशीय शासक जो है वह महिपाल द्वितीय के काल में हुआ था। ठीक है, तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या है? वह है option number C is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है, देख लीजिए कितनी बार ये वाला क्वेश्चन पूछा गया है ना। और क्वेश्चन है कि विक्रमशिला विश्वविद्यालय का संस्थापक कौन था? तो मैंने बताया था या कौन था, या धर्मपाल था। Option number C is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि बंगाल में कैवर्त विद्रोह किसके काल में हुआ था? तो ये भी मैंने बताया था, कैवर्त विद्रोह जो हुआ था वह महिपाल द्वितीय के शासनकाल में हुआ था। Option number C is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन अपने को ब्रह्म क्षत्रिय कहते थे? कौन अपने आप को ब्रह्म क्षत्रिय बोलते थे? तो वो थे सेन वंश के लोग। Option number B is the right answer. इसके बारे में महत्वपूर्ण तथ्य क्या है? महत्वपूर्ण तथ्य यह बोल रहा है कि सेन वंश के जो संस्थापक था, सेन वंश का जो संस्थापक था उसका नाम वीर सेन था। उसका नाम क्या था? उसका नाम वीर सेन था। ये कर्नाटक के ब्रह्म क्षत्रिय थे और अवसर पाकर ये उत्तर भारत भी चले गए तथा बंगाल में अपना राज्य जो है वह स्थापित कर लिया। इस वंश के जो प्रमुख शासक थे, सेन वंश के जो प्रमुख शासक थे उनका नाम विजय सेन था। उनका नाम क्या था? सबसे इंपॉर्टेंट विजय सेन था। और देवपाड़ा अभिलेख, कौन सा अभिलेख? देवपाड़ा, देवपाड़ा अभिलेख के अनुसार उसने बहुत से प्रदेश जीतकर सेन वंश की सत्ता जो है वह स्थापित करी थी। उसका एक पुत्र था, किसका? इसी का, आ, ये विजय सेन। विजय सेन का एक पुत्र था जिसका नाम था बल्लाल सेन। जिसका नाम क्या था? जिसका नाम था बल्लाल सेन। बल्लाल सेन एक विस्तृत प्रदेश पर शासन किया और बल्लाल सेन जो है वह लेखक भी था और उसने स्मृतियों पर आधारित एक ग्रंथ है जिसका नाम है दान सागर, जिसका नाम है दान सागर, दान सागर और एक ज्योतिष ग्रंथ अद्भुत सागर, एक ज्योतिष ग्रंथ है जिसका नाम है अद्भुत सागर, इसकी जो है इसने रचना करी। और भल्लाल सेन ने ही परम माहेश्वर, परम भट्टारक, महाराजा धीराज और निःशंक शंकर की उपाधि जो है यह इसने धारण करी थी। किसने? बल्लाल सेन ने। और क्या महत्वपूर्ण तथ्य है? महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि इस वंश का एक और महत्वपूर्ण शासक हुआ जिसका नाम है लक्ष्मण सेन। जिसका नाम क्या है? जिसका नाम है लक्ष्मण सेन। और लक्ष्मण सेन ने लगभग 1190 ईस्वी में एक नए संवत, लक्ष्मण संवत को आरंभ किया था। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या था? वह था option number B is the right answer. Okay, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या बोल रहा है? अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसने निःशंक शंकर की उपाधि धारण की थी? तो मैंने बताया था यह उपाधि किसने धारण करी थी, यह विजय सेन का पुत्र था और वह उसका नाम क्या था? उसका नाम था Ballal Sen. Option number D is the right answer. Okay, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि राजा बल्लाल सेन अपने निम्नांकित ग्रंथ के लिए विख्यात है। कौन से? इसने कौन सी ग्रंथ लिखी थी? इसने दो ग्रंथ लिखे थे। एक लिखे थे, एक लिखा था दान सागर, तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा दान सागर, और इसने जो दूसरी रचना थी वह अद्भुत सागर के नाम से करी थी। तो इस प्रश्न का सही जवाब है option number C is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसे एक नए संवत चलाने का यश प्राप्त हुआ है? तो वह कौन था? तो किसने चलाया था? वह लक्ष्मण सेन ने चलाया था। Option number D is the right answer. और कब से इसने शुरुआत करी थी? इसने 1190 ईस्वी से इसकी ये लक्ष्मण संवत की शुरुआत करी थी। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या है? इस प्रश्न का सही जवाब है option number D is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि लक्ष्मण संवत का प्रारंभ निम्नलिखित किस वंश द्वारा किया गया था? तो यह किस वंश द्वारा किया गया था? या सेनों द्वारा किया गया था। Option number D is the right answer, Sen वंश के द्वारा स्टार्ट किया गया था। तो इस प्रश्न का सही जवाब है option number D is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि हिंदू शासी शासकों की राजधानी कहाँ थी? तो हिंदू शाही शासकों की जो राजधानी थी वह थी उद्भांडपुर। वह कौन सी थी? वह थी Udbhandpur. Option number D is the right answer. इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि काबुल घाटी तथा गंधार प्रदेश में काफ़ी अरसे से एक तुर्की जो है वह शाही वंश स्थापित था। इस वंश का जो शासक था लगरतुमान को इसके एक ही ब्राह्मण जाति के मंत्री जिसका नाम कल्लर था, कल्लर ने गद्दी से इसको हटा दिया और यह स्वयं जाकर शासक बन बैठा। और इस प्रकार नवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में हिंदू शाही वंश की स्थापना हुई। और हिंदू शाही शासकों की जो राजधानी थी वह वैहिंद, वैहिंद जिसे उद्भांडपुर कहा जाता है, यहाँ पर इनकी राजधानी भी थी। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या था? वह था option number D is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या? अगला प्रश्न है कि समकालीन राजा के पाखंड एवं भ्रष्ट आचरण को उद्घटित करने के लिए अनेक ग्रंथों के लेखक जो थे वह कौन थे? तो वही जो लेखक थे उनका नाम था Kshemendra. Option number A is the right answer. इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि क्षेमेंद्र की वृहत्ता मंजरी एक है ग्रंथ जिसका नाम है वृहत कथा, वृहत कथा मंजरी। इसमें अपने समकालीन समय का विस्तृत वर्णन मिलता है, जिसमें लेखक ने व्यंग करते हुए तत्कालीन समाज के भ्रष्ट आचरण एवं पाखंड को उद्घाटित किया है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या है? वह है option number A is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या? अगला प्रश्न है कि कल्हण की राजतरंगिणी में वर्णित अंतिम राजा जो है वह कौन था? जो अंतिम राजा था उसका नाम था Jai Singh. Option number C is the right answer. इसके बारे में महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि कश्मीरी लेखक हैं जिनका नाम कवि कल्हण है तथा उनके एक, उनका एक ग्रंथ है जिसका नाम राजतरंगिणी है। राजतरंगिणी का ऐतिहासिक दृष्टि से सर्वाधिक महत्व है। इस ग्रंथ की जो रचना है वह कश्मीर नरेश जय सिंह और जय सिंह ने लगभग 1128 से लेके 1155 ईस्वी तक इसके काल की इसने मतलब इनके बारे में इन्होंने बताया है। इसके आठ तरंगों में कश्मीर देश के प्रारंभ से लेकर बारहवीं सदी तक का इतिहास जो है वह वर्णित है। और राजतरंगिणी जो है या संस्कृत भाषा में, राजतरंगिणी जो है वह संस्कृत भाषा में ऐतिहासिक घटनाओं को क्रमबद्ध रूप से प्रस्तुत करने का प्रथम स्तुत्य प्रयास है। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब है वह है option number C is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या? अगला प्रश्न है कि हर्ष के समय की सूचनाएँ किसकी पुस्तकों में निहित हैं? हर्ष के समय की जो सूचनाएँ हैं वह कल्हण के द्वारा रचित राजतरंगिणी में इन सब के बारे में हमें पता चलता है। Option number B is the right answer. और जो हर्षवर्धन था ना, जो हर्ष था वह लोहार वंश का शासक था। कौन सा? लोहार वंश का शासक था। और कल्हण जो है वह हर्षवर्धन के आश्रित कवि थे। और कल्हण ने ही अपनी पुस्तक राजतरंगिणी में, किसमें? राजतरंगिणी में कश्मीर के शासकों का वर्णन किया है, जिसमें सर्व प्रमुख जो हैं उनका नाम हर्ष है। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब है वह है option number B is the right answer. अगले प्रश्न और आज के अंतिम प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न बोल रहा है कि राजवंश जो कन्नौज पर आधिपत्य स्थापित करने में त्रिकोणीय संघर्ष में उलझे हुए थे वह कौन थे?
एक पाल थे, एक प्रतिहार थे और एक राष्ट्रकूट थे, वह चोर, chol जो है वह नहीं थे। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा? वह हो जाएगा option number C is the right answer. इसके बारे में महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि त्रिकोणात्मक संघर्ष के रूप में यह संघर्ष जो था वह जो है वह गुर्जर प्रतिहार, पाल एवं राष्ट्रकूट वंश के शासकों के बीच हुआ और कन्नौज जो है उस समय उत्तरी भारत की राजनीति एवं आर्थिक गतिविधियों का केंद्र था। इस नगर पर अधिकार को लेकर पाल एवं गुर्जर प्रतिहार शासकों के बीच संघर्ष छिड़ा। बाद में दक्षिण के राष्ट्रकूट राजा जो ध्रुव थे, राष्ट्रकूट राजा ध्रुव ने इस संघर्ष में हस्तक्षेप किया और अंत में गुर्जर प्रतिहार वंश के शासकों को सफलता मिली। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब है वह क्या है? वह है option number C is the right answer. तो यह जो सीरीज चल रही है कैसी लग रही है आपको, प्लीज़ कमेंट SECTION में लिख के बताइए। चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए। धन्यवाद।